अपना aadhar hausing IPO और tbo tek के आईपीओ में से किसी भी एक आईपीओ में अप्लाई किया था या फिर दोनों आईपीओ में अप्लाई किया था, दोनों की आज लिस्टिंग होने वाली है। तो लिस्टिंग डे स्ट्रेटजी क्या रखनी है, अगर आपको ये आईपीओ मिल गया तो कितना बेनिफिट आपको मिल सकता है, और अगर आपने सिर्फ और सिर्फ लिस्टिंग गेंस लेने के लिए इस आईपीओ में अप्लाई किया था तो कितना लिस्टिंग गेंस आप एक्सेप्टेड कर सकते हैं, यहाँ से कितना मिल सकता है, और आगे आपको स्ट्रेटेजी क्या रखनी चाहिए पूरी डिटेल में डिस्कस करने वाले इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से बने रहना और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर से करना। सबसे पहले हम aadhar hausing का जो आईपीओ है उसका यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे, उसका आईपीओ कितना चल रहा था। आप देखेंगे पचास रुपए के आसपास की gmp चल रही, तीन सौ पंद्रह के आसपास की कट ऑफ प्राइस थी। इसके हिसाब से आप देखेंगे तो इसकी लिस्टिंग लगभग लगभग तीन सौ पैंसठ रुपए के आसपास की एक्सपेक्टेशन बनी हुई है, इससे आगे पीछे भी हो सकता है। इसके हिसाब से सोलह परसेंट के लिस्टिंग गेंस मिलते हुए दिख रहे हैं। और अगर आपने एक लोड के लिए इस आईपीओ में अप्लाई किया होगा तो मैं आपको बता दूं सैंतालीस शेयर्स का एक लोड रहने वाला, पचास रुपए के आसपास की gmp चल रही है, लगभग लगभग तेईस सौ पचास रुपए के आसपास के लिस्टिंग गेंस आपको मिल रहे हैं। अगर मार्केट थोड़ा भी डाउन होता है यहाँ से तो मैं आपको बता दूं जो सोलह परसेंट के लिस्टिंग गेन है ये कहीं ना कहीं दस परसेंट पर या फिर आठ परसेंट के आसपास आ सकते हैं aadhar hausing के आईपीओ के। लेकिन जो tbo tek का आईपीओ उसमें ऐसा नहीं होगा, उसके अच्छा खासी लिस्टिंग की एक्सपेक्टेशन बनी हुई है। लेकिन यहाँ पर aadhar hausing के आईपीओ में आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना, अगर आपने यहाँ पर लिस्टिंग गेंस लेने के लिए ही अप्लाई किया तब तो आपको इतना अच्छा लिस्टिंग गेंस मिल रहा है, बीस परसेंट के आसपास मिल जाए तो बहुत अच्छी बात, आपको एग्जिट हो जाना चाहिए। जिस तरीके से विक्स बढ़ रहा है, मार्केट का सेंटिमेंट बिगड़ा हुआ है, तो कहीं ना कहीं आप अगर ज़्यादा देर के लिए रुक सकते हैं तो फिर लॉस भी हो सकता है। अगर आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो फिर इसके फाइनेंशियल आपको देखने होंगे, aadhar hausing के फाइनेंशियल किस तरीके के, उसके बेसिस पर आपको डिसीजन लेना होगा। तो दो हज़ार इक्कीस से लेकर दो हज़ार तेईस तक के फाइनेंशियल आप देखेंगे, रेवेन्यू देखेंगे लगातार बढ़ रहा है, एक्सपेंस लगातार बढ़ रहा है। इसके साथ साथ प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात की जाए, पहले तीन सौ चालीस करोड़ था, चार सौ चवालीस करोड़ हुआ, पाँच सौ चवालीस करोड़, पाँच सौ सैंतालीस करोड़ हुआ। तो उसके बेसिस पर अगर आप देखेंगे तो कंपनी अच्छी खासी हाउसिंग फाइनेंस से रिलेटेड कामकाज करती है कंपनी। तो लॉन्ग टर्म में भी इसके कंपटीटर की बात की तो बहुत सारे कंपटीटर, वो सब देखने के बाद आपको यहाँ पर अपना डिसीजन लेना चाहिए। और अगर आप चाहते हैं कि इसमें बने भी रहो, निकल भी जाए, तो फिफ्टी फिफ्टी शेयर्स आपको इसमें कर लेना चाहिए। पचास सैंतालीस शेयर का लोट है तो लगभग लगभग ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव के आसपास के शेयर्स में से एग्जिट कर देना चाहिए। तो क्या होगा कि आपकी जो मुड़ी है वो निकल आएगी और आप इसमें बने भी रहेंगे। आपकी, आपका क्या नजरिया कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से बताइए। इसके साथ साथ हम बात करेंगे tbo tek के आईपीओ के बारे में। तो tbo tek का जो आईपीओ उसकी gmp भी चार सौ पचास रुपए के आसपास चल रही है, नौ सौ बीस रुपए का कट ऑफ प्राइस है। और यहाँ पर कहीं ना कहीं gmp डिक्रीज हुआ है, aadhar hausing का भी gmp डिक्रीज हुआ है और tbo tek का भी डिक्रीज हुआ है। जो चौंसठ परसेंट के लिस्टिंग गेंस दिख रहे थे अभी उनचास परसेंट के आसपास आ गए। उसके हिसाब से आपको कितना बेनिफिट मिल सकता है, तो सोलह शेयर्स का एक लोड रहने वाला है।
चार सौ पचास रुपए के आसपास की gmp चल रही है, लगभग लगभग सात हज़ार दो सौ रुपए के आसपास के लिस्टिंग गेंस मिल रहे हैं, जो पहले 9500 के आसपास मिलते हुए दिख रहे थे, अब वो 7200 के आसपास आ गए। लेकिन जिन लोगों ने सिर्फ और सिर्फ लिस्टिंग गेंस लेने के लिए अप्लाई किया होगा तो उनके लिए अच्छे खासे बम्पर लिस्टिंग गेंस, 50% के लिस्टिंग गेंस आप कह सकते हैं यहाँ पर, तो अच्छे खासे लिस्टिंग गेंस मिल रहे हैं, तो आपको यहाँ से एग्जिट करना चाहिए। अब बात आ जाती है कितने पर लिस्ट होगा, तो नौ सौ बीस रुपये के आसपास की इसकी प्राइस चल रही है। चार सौ पचास रुपये के आसपास आप देखेंगे तो gmp चल रहा है लगभग लगभग तेरह सौ सत्तर रुपये के आसपास इसकी लिस्टिंग आपको देखने को मिल सकती है। अगर मार्केट आज पॉजिटिव रहा तो कहीं ना कहीं चौदह सौ के आसपास भी जा सकता है और फिर पंद्रह सौ के आसपास भी जा सकता है। लेकिन अगर मार्केट नेगेटिव ओपन होता है तब यहाँ पर देखने वाली बात होगी जो लिस्टिंग गेन्स है फोर्टी फाइव परसेंट के आसपास या फिर थर्टी परसेंट के आसपास जाते हुए देख सकते हैं आप, क्योंकि कल जो आईपीओ लिस्ट हुआ था इंडिजीनी का उसके सिक्सटी फोर परसेंट के आसपास के लिस्टिंग गेन्स दिख रहे थे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ थर्टी परसेंट के लिस्टिंग गेन्स ही वहां पर इन्वेस्टर को मिल पाए। तो ये चीज आपको जरूर से देखनी है। और अगर आप लॉन्ग टर्म के नजरिए से देखें तो कंपनी बहुत ही शानदार है और ट्रैवल ट्रैवल से रिलेटेड कंपनी का कामकाज है, टिकटिंग वगैरह का कामकाज है, तो बहुत ही शानदार इसका कामकाज है। उसके फाइनेंशियल अगर आप देखेंगे दो हज़ार इक्कीस से लेकर दो हज़ार तेईस तक तो रेवेन्यू लगातार कंपनी यहाँ पर देख सकते हैं आप जनरेट कर रहे हैं, एक्सपेंस देखेंगे लगातार अच्छे खासे बढ़ रहे हैं। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दो हज़ार इक्कीस में चौंतीस पॉइंट चौदह करोड़ का लॉस था, उसके बाद दो हज़ार बाईस में से कंपनी प्रॉफिट में आ गई, लॉस में से प्रॉफिट में आई तैंतीस पॉइंट बहत्तर करोड़ के, फिर एक सौ अड़तालीस करोड़ के प्रॉफिट में, फिर एक सौ चौवन करोड़ के। तो एक बहुत ही अच्छी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी का ये आईपीओ, अच्छे खासे लिस्टिंग गेन्स भी दिख रहे हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट भी आपको ये आईपीओ दे करके जा सकता है लॉन्ग टर्म के नजरिए से भी और शॉर्ट टर्म के नजरिए से भी। लेकिन जो लोग सिर्फ और सिर्फ लिस्टिंग गेन्स के लिए ही आईपीओ में अप्लाई करते हैं उनके लिए फिर यहाँ रुकना बिल्कुल ना के बराबर, उनको फिर यहाँ से एग्जिट करना चाहिए। और लॉन्ग टर्म का अगर आपका नजरिया है तो फिर आप इसको होल्ड करके चल सकते हैं। आपकी अपनी राय क्या है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से बताइएगा फ्रेंड्स।